जय माता दी मित्रों, आप सभी का आपके अपने चैनल Astrofriend Anshu में स्वागत है। मैं डॉक्टर अंशु गुप्ता आज के इस वीडियो में आपको बताने जा रही हूँ कुंभ राशि का कैसा रहेगा जनवरी 2023। जनवरी के महीने में कैसी रहेगी आपकी सेहत, कैसी रहेगी शिक्षा, लव रिलेशनशिप कैसी चलेगी, वैवाहिक जीवन में कोई समस्या तो नहीं है, नौकरी और व्यवसाय कैसा रहेगा जनवरी के महीने में, और यदि कोई समस्या है तो उसके लिए आपको क्या उपाय करने हैं। यदि आपकी कुंभ राशि है, कुंभ लग्न है या आपके नाम से कुंभ राशि बनती है तो आज का वीडियो आपके लिए है। वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होने वाला है। वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा और जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करके ऑल पे क्लिक करें। कैसा रहेगा कुंभ राशि का जनवरी का महीना, तो सबसे पहले जानेंगे हम गोचर स्थिति। कुंभ राशि की गोचर स्थिति किस प्रकार से है, क्योंकि हमारे जीवन में जो भी घटनाएं घटती हैं गोचर के अनुसार ही घटती हैं। जानते हैं कुंभ राशि की गोचर स्थिति। तो कुंभ राशि के द्वितीय भाव में गुरु बृहस्पति अपनी ही राशि में गोचर कर रहे हैं। चंद्र और राहु तृतीय भाव में गोचर कर रहे हैं। मंगल आपके चतुर्थ भाव में गोचर कर रहे हैं। केतु आपके नवम भाव यानी कि भाग्य स्थान में गोचर कर रहे हैं। सूर्य और बुध आपके लाभ स्थान में गोचर कर रहे हैं। शनि और शुक्र आपके बारहवें भाव में गोचर कर रहे हैं। तो गोचर स्थिति के अनुसार कैसा रहेगा जनवरी का महीना, शुरुआत करेंगे लग्न से, यानी कि आपका स्वास्थ्य, आपकी सेहत कैसी रहेगी जनवरी के महीने में। तो यहाँ लग्नेश शनि है जो बारहवें घर में गोचर कर रहे हैं, परंतु सत्रह जनवरी को ही लग्न पर आ जाएंगे। तो ऐसी स्थिति में शनि देव अपने ही घर में अपनी ही मूल त्रिकोण राशि में गोचर करेंगे, तो स्वास्थ्य आपका अच्छा रहेगा। स्वास्थ्य से लेकर किसी प्रकार की कोई समस्या जनवरी के महीने में नहीं रहेगी। परंतु कुंभ राशि पर शनि की ढैया है, ध्यान रखिएगा, आपके ऊपर शनि की साढ़े साती चल रही है। कैसी रहेगी शिक्षा जनवरी के महीने में, तो शिक्षा हम देखेंगे पंचम भाव से, या पंचम भाव के स्वामी बुध हैं जो लाभ स्थान में सूर्य के साथ गोचर कर रहे हैं। बहुत ही उत्तम बुधादित्य योग बनाकर पंचम भाव को ही देख रहे हैं। तो शिक्षा आपकी बहुत अच्छी रहेगी जनवरी के महीने में। अपने स्टडीज पे पूरा फोकस करेंगे, बहुत मन लगाकर पढ़ाई करेंगे। आपने अपना एक टारगेट सेट रखा हुआ है कि मुझे क्या बनना है, क्या करना है भविष्य में, उसको लेकर अपनी पढ़ाई पर पूरा फोकस करेंगे। और जो लोग एक्स्ट्रा स्टडीज़ कर रहे हैं, यूपीएससी, आईएएस, आईपीएस, सीए, सीएससी, किसी भी प्रकार की गवर्नमेंट सर्विस की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए जनवरी का महीना बहुत अच्छा है।
कैसी रहेगी लव रिलेशनशिप जनवरी के महीने में? तो पंचम भाव से ही हम रिलेशनशिप भी देखेंगे। पंचम भाव के स्वामी बुध लाभ स्थान में गोचर करके पंचम भाव को ही देख रहे हैं। ऐसी स्थिति में आपकी रिलेशनशिप बहुत अच्छी रहेगी। एक दूसरे के साथ घूमना फिरना होगा, एक दूसरे की केयर करेंगे, एक दूसरे को बहुत अच्छे से समझते हुए चलेंगे। यहाँ तक कि बहुत समय से आप लोग विचार कर रहे थे कि घर में किस तरीके से बात करें, तो जनवरी के महीने में आप अपने घर में विवाह के लिए बातचीत करेंगे, जिसके लिए परिवार भी आपको सहमति देगा। कैसा रहेगा वैवाहिक जीवन जनवरी के महीने में? तो सप्तम भाव से देखेंगे हम वैवाहिक जीवन। यहाँ सप्तम भाव के स्वामी सूर्य हैं, जो लाभ स्थान में बुध के साथ गोचर कर रहे हैं। वैवाहिक जीवन आपका अच्छा तो रहेगा, पर आपको अपने गुस्से पे थोड़ा सा कंट्रोल रखना होगा, क्योंकि गुस्से के कारण आप अपने वैवाहिक जीवन को खराब कर सकते हैं। छोटी-छोटी बातों पर आप अपने पार्टनर पे गुस्सा करेंगे, छोटी-छोटी बातों में आप कमियां निकालेंगे, आपके अंदर ईगो बढ़ेगा। तो आपने अपने ईगो को कंट्रोल रखना है, अपने गुस्से को कंट्रोल रख के चलना है, आपका वैवाहिक जीवन अच्छा चलेगा। कैसा रहेगा नौकरी और व्यवसाय जनवरी के महीने में? तो यहाँ भाग्य के स्वामी शुक्र हैं, जो बारहवें भाव में गोचर कर रहे हैं। कैरियर के स्वामी मंगल हैं, जो चतुर्थ भाव में गोचर कर रहे हैं। तो जो लोग विदेश जाकर पढ़ना चाहते हैं, विदेश में जाकर नौकरी करना चाहते हैं या विदेश से व्यापार करना चाहते हैं, शेयर मार्केट का काम कर रहे हैं या इंपोर्ट एक्सपोर्ट का कार्य कर रहे हैं, उनके लिए जनवरी का महीना बहुत अच्छा है। जिन लोगों को अभी तक जॉब नहीं मिल पा रही थी, उनको ऐसा लग रहा था शायद मेरा भाग्य ही मुझे सपोर्ट नहीं कर रहा है, तो आपका भाग्य आपको सपोर्ट करेगा और आपको मनचाही नौकरी मिलेगी। व्यापारियों के लिए व्यापार में जनवरी के महीने में अच्छा खासा मुनाफा होता दिखाई दे रहा है। तो नौकरी और व्यवसाय आपका जनवरी के महीने में अच्छा चलेगा। कैसी रहेगी धन की और आर्थिक स्थिति जनवरी के महीने में? तो भाग्य साथ दे रहा है, कैरियर आपका अच्छा चल रहा है, परंतु यहाँ बिजनेस में आपको पार्टनरशिप का ध्यान रखना है। यदि आप किसी भी प्रकार की कोई पार्टनरशिप में कार्य करने की सोच रहे हैं तो जनवरी का महीना अच्छा नहीं है। साथ ही आपके ऊपर साढ़े साती भी चल रही है, तो डिसीजन, महत्वपूर्ण डिसीजन सोच समझकर अपने जन्म पत्री का विश्लेषण कराकर ही कीजिएगा। धन की और आर्थिक स्थिति आपकी अच्छी रहेगी, पर खर्चों पर आपको ध्यान रखना होगा। कौन से हैं वो उपाय जो आपको जनवरी के महीने में ज़रूर करने चाहिए? तो जनवरी के महीने में आपको सूर्यास्त के बाद पीपल के पेड़ के नीचे सरसों के तेल का दिया और देसी घी का दिया ज़रूर जलाना है। हर शनिवार को सूर्यास्त के बाद शनि मंदिर ज़रूर जाना है। सरसों का तेल, काले उड़द और काले तिल लेकर मंदिर में ही बैठ के 108 बार शनि मंत्र ओम प्राम प्रीम प्रोम स शनिश्चराय नमः का जाप करना है।
पक्षियों को सतनाजा यानी कि सात प्रकार के साबुत अनाज जो चक्की पर रेडीमेड मिलते हैं, पक्षियों को आपने दोनों समय रोज़ डालना है। चींटियों को आटा मिश्रित बूरा यानी कि आधा आटा आधा बूरा मिलाकर काली चींटियों को रोज़ खिलाना है। ये काली चींटियां आपको देव स्थानों पर यानी कि मंदिर में, पार्क में, पीपल वृक्ष के नीचे, बरगद के वृक्ष के नीचे बहुत आराम से मिल जाती है। करिए ये उपाय। आपके जीवन में यदि कोई कष्ट, कोई समस्या चल रहा है तो वो भी दूर होगा और आपका जीवन खुशहाल रहेगा। तो मित्रों, ये थी जानकारी कि कुंभ राशि का कैसा रहेगा जनवरी का महीना। हमारा कल का वीडियो होगा मीन राशि का कैसा रहेगा जनवरी का महीना। उम्मीद करती हूँ ये जानकारी आपके लिए लाभकारी साबित होगी। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर करें। वीडियो से संबंधित यदि आपका कोई प्रश्न है तो वीडियो के ही कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हैं। जय माता दी, आपका दिन शुभ हो।